आप सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study centre पर स्वागत है। आज हम सभी वीडियो लेकर आए हैं बिहार शिक्षक भर्ती 2023 के अपडेट को लेकर। तो चैनल पर जो भी नए जुड़े होंगे, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि बिहार में जो शिक्षक की भर्ती होने जा रही है, उससे रिलेटेड कई सारे वीडियो, महत्वपूर्ण वीडियो चैनल पर पहले से अपलोड किए गए हैं। आने वाले सभी अपडेट आपको हमारे चैनल के द्वारा दिए जाएँगे। तो शिक्षक बहाली में दस हज़ार पद बढ़ेंगे। देखिए तो यहाँ पर न्यूज़ पेपर का कटिंग है। पटना हिंदुस्तान ब्यूरो, प्रदेश में नए शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर शिक्षा विभाग ने मंगलवार को उच्च स्तरीय बैठक की और इसमें 20 अप्रैल तक नियुक्ति की जानकारी मांगी है। देखिए तो पहले यह जो डेट है वो 19 अप्रैल तक सभी स्कूलों से मांगा गया था कि आप सभी ये बता दीजिए कि आपकी रिक्ति कितनी है, कितने सीट कैंडिडेट, कितने टीचर्स की बहाली आपके स्कूल में होनी है, कितने सीट खाली है। तो इसे बढ़ाकर जिला कार्यक्रम अधिकारियों से 20 अप्रैल तक मांगी रिक्तियों की जानकारी। तो अपर मुख्य सचिव ने नियुक्ति के लिए किया मंथन, यानी कि बिहार में शिक्षकों की जो बहाली होने जा रही है उसे 20 अप्रैल तक जितने भी खाली पद हैं उनकी रिक्तियाँ जमा करने हैं सभी जिला अधिकारी को। तो जिला कार्यक्रम शिक्षा अधिकारी से जुड़े हुए सभी लोगों को ये जमा करना है। शिक्षकों की नियुक्ति की रिक्तियाँ की समीक्षा। तो राज्य में स्कूली शिक्षकों को बिहार लोक सेवा आयोग से होने वाली नियुक्ति को लेकर मंगलवार की रिक्तियाँ नए सिरे से समीक्षा हुई। आपको बता दूँ कि बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 के तहत शिक्षकों की नियुक्ति के लिए जिलों से रिक्तियाँ मांगी गई थी। इसके लिए 20 अप्रैल तक की तिथि निर्धारित थी, जिसके बाद संशोधित करते हुए 18 अप्रैल किया गया। यह समीक्षा बैठक में एजेंडे में सबसे ऊपर था। तो देख सक रहे हैं सभी स्कूलों से यहाँ पर रिक्तियाँ मांगी जा चुकी है और शिक्षा मंत्री ने कहा है शिक्षकों को देनी होगी परीक्षा। तो ये क्लियर इन्होंने कह दिया है कि इस बार शिक्षकों को परीक्षा देनी पड़ेगी और कितना भी विरोध हो जाए, लेकिन इस बार बिहार सरकार शिक्षकों की भर्ती के लिए जो एग्ज़ाम कराने जा रही है वो एग्ज़ाम इस बार हंड्रेड परसेंट होगा। क्योंकि यहाँ पर कहा गया है, शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने कहा कि शिक्षकों को परीक्षा देनी होगी, इसको लेकर वे भ्रम में ना रहें। अगर शिक्षक परीक्षा पास नहीं कर पाते हैं तो उन्हें शिक्षक कहलाने को कोई अधिकार नहीं है। शिक्षा मंत्री शनिवार को चौसा के पचरासी स्थित बाबा विशु राउत मेला के उद्घाटन के मौके पर सभा संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सरकार ने जो गाइडलाइन तैयार किया है उसका पालन करना होगा। उन्होंने कहा कि प्रोफेसर बनने के लिए नेट की डिग्री जरूरी है। इसी प्रकार शिक्षकों को भी बिहार लोक सेवा आयोग Bpsc की ओर से आयोजित परीक्षा देनी होगी। इसमें पास होने के बाद ही वे शिक्षक कहलाने के योग्य होंगे। परीक्षा में शिक्षकों से उनके विषय से संबंधित प्रश्न ही पूछे जाएंगे। अगर वे अपने विषय के प्रश्नों का भी उत्तर नहीं दे सकते हैं तो कैसे शिक्षक बनने का सपना देखते हैं। शिक्षकों को राज्य सरकार की शिक्षा नीति का पालन करना होगा। यह बदलाव शिक्षकों के हक के लिए ही किया गया है। बिहार ज्ञान की भूमि है, यहाँ के लोग हर चुनौती को दरकिनार कर आगे बढ़ते हैं। उन्होंने कहा कि समय बदल गया है, अब ज्ञात अब जात कोई मायने नहीं रखता है, शिक्षा ही आपकी पहचान होनी चाहिए। अपने बच्चों को पढ़ाएं तभी आप आगे बढ़ेंगे। शिक्षा के बल पर आप सभी बाधा को पार कर सकते हैं। बाबा विशु राउत मेला की अलग पहचान है, इसकी प्रसिद्धि और बढ़े बढ़े इसके लिए वे प्रयासरत हैं। जल्द ही इस पर काम किया जाएगा। मधेपुरा में बाबा विशु राउत मेला का उद्घाटन करने आए थे प्रोफेसर चंद्रशेखर। कहा, शिक्षकों के हक के लिए ही किया गया है गाइडलाइन में बदलाव। परीक्षा पास नहीं करते हैं तो शिक्षक कहलाने के लायक नहीं। तो ये न्यूज़पेपर के आर्टिकल को आप सभी को पढ़कर ये आप सभी को समझ जाना चाहिए कि एग्ज़ाम की तैयारी आप सभी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि बिहार में Bpsc के द्वारा जो टीचर बहाली का एग्ज़ाम होने जा रहा है, हंड्रेड परसेंट वो एग्ज़ाम होके रहेगा। इसीलिए ये भ्रम में ना रहे सभी कैंडिडेट और अपना अपना एग्ज़ाम का तैयारी में लग जाए। साथ ही साथ शिक्षकों की जो पद है, दस हज़ार पद जो है और बढ़ाए जाएंगे। तो मान के चलिए लगभग ढाई लाख, मान के चलिए लगभग ढाई लाख शिक्षकों की बहाली होने जा रही है और वो भी सभी स्कूल क्लास में क्लास वन से फाइव के टीचर, सिक्स से एट के टीचर और नाइन से ट्वेल्व के टीचर, यानी वन से लेकर ट्वेल्व तक के टीचर की बहाली होने जा रही है। नए जुड़े होंगे चैनल पे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।